बच्चों, आपने अपने घरेलू खाद्य पदार्थों में आ, मीठे के रूप में आप या तो चीनी का प्रयोग करते हैं या गुड़ का प्रयोग करते हैं, चाहे वो आप चाय बनाएं, हलवा बनाएं या खीर बनाएं। तो मीठे खाद्य पदार्थ में हम अपने भारत देश में या चीनी या गुड़ का प्रयोग करते हैं। तो क्या आपको पता है कि चीनी या गुड़ के लिए रॉ मटेरियल कौन सा होता है, या ये दोनों ही पदार्थ जो हैं वो किससे बनाए जाते हैं? तो शायद हम सभी को पता है कि चीनी और गुड़ जो है इसका निर्माण गन्ने से होता है। गन्ना इसके लिए एक कच्चा माल है। और यदि हम अपने भारत देश में बात करें तो यूँ तो पूरे विश्व में जो चीनी या गुड़ की हम बात करें तो ये अलग-अलग चीज़ों से बनाई जाती है, चाहे हाँ वो चुकंदर हो या फिर शकरकंद हो, लेकिन विशेष रूप से भारत में चीनी और गुड़ जो है वो गन्ने से ही अधिकतर बनाई जाती है। हमारे देश में वस्त्र उद्योग के बाद चीनी जो है वो कृषि आधारित दूसरा एक सुसंगठित और सबसे बड़ा उद्योग है। और यदि हम पूरे विश्व स्तर पर बात करें तो गन्ने और चीनी के उत्पादन में पूरे विश्व में भारत का प्रथम स्थान है और पूरे विश्व का लगभग आठ प्रतिशत चीनी जो है वो भारत उत्पादत, उत्पादित करता है। बच्चों, हमारे भारत में जो चीनी उत्पादन होता है, हमने बात की कि विश्व में प्रथम स्थान पर है और इस उद्योग में लगभग 1250 करोड़ रुपए की पूंजी इसी उद्योग में लगी हुई है। और यदि हम श्रम शक्ति या रोजगार की बात करें तो इससे लगभग चार लाख लोगों को रोजगार जो है वो प्राप्त हुआ है। और इन सब के अतिरिक्त लगभग दो दशमलव पाँच शून्य करोड़ कृषक जो हैं वो गन्ने के उत्पादन के माध्यम से इस उद्योग में लगे हुए हैं। यदि हम बात करें तो आधुनिक चीनी उद्योग जो है ये लगभग बीसवीं शताब्दी की देन हम इसे मान सकते हैं। और प्रारंभ से यदि हम बात करें अपने भारत में तो ये तो चीनी या गुड़ या खांडसारी इस उद्योग के रूप में, इस कुटीर उद्योग के रूप में प्रारंभ से ही हमारे भारत में विद्यमान है। लेकिन आधुनिक उद्योग के रूप में लगभग बीसवीं शताब्दी के आसपास हम इस उद्योग का प्रारंभ जो है वो मान सकते हैं। हम देखते हैं कि भारत में आधुनिक जो चीनी उद्योग है इसका श्री गणेश हम कह सकते हैं, वो 1903 में हुआ, जब बिहार में पहली चीनी उद्योग की स्थापना की गई और इस चीनी मिल की स्थापना जो है वो भारत और इसके साथ साथ बिहार के बाद फिर उत्तर प्रदेश में भी चीनी मिल की स्थापना की गई। तो 1903 में जब बिहार में इसका श्री गणेश हुआ, तब से हम इसका वास्तविक आरंभ वास्तविक आधुनिक आरंभ मानकर चल सकते हैं। बच्चों हम बात करते हैं इस उद्योग की अवस्थिति के विषय पर। तो हम देखते हैं कि गन्ना जो है वो एक भारहास मूलक पदार्थ होता है। भारहास मूलक मतलब जब इससे माल तैयार किया जाता है या हाँ कच्चे माल के रूप में इसका वजन अधिक होता है, लेकिन जब इससे माल तैयार किया जाता है तो उसके वजन में काफ़ी गिरावट जो है वो आ जाती है। तो ये भारहास मूलक पदार्थ है और हम देखते हैं कि लगभग 100 किलोग्राम जो गन्ना होता है उससे लगभग 10 से 12 किलोग्राम चीनी ही उत्पादित की जा सकती है या होती है। तो इस 100 किलोग्राम में भी जो 10 से 12 किलोग्राम चीनी का उत्पादन होता है वो डिपेंड करता है इस गन्ने की गुणवत्ता पर। यदि गन्ना जो है वो अधिक मिठास वाला, अधिक रस वाला है, अच्छी गुणवत्ता वाला है, तो इससे चीनी जो है वो इतनी ही उत्पादित की जा सकती है, अदरवाइज़ इससे भी कम मात्रा में चीनी का उत्पादन इससे होता है। अब इसके अतिरिक्त हम देखते हैं इस उद्योग की अवस्थिति पर एक महत्वपूर्ण कारक और प्रभावित करता है इसे, वो ये है कि गन्ने की जो कटाई होती है, इस गन्ने को खेत से काटने के बाद लगभग 24 घंटे के अंदर ही इसकी पिराई जो है होनी चाहिए। अगर 24 घंटे की देरी से इसकी पिराई की जाती है तो ये गन्ना जो है वो सूखने लगता है। अगर 24 घंटे के अंदर इसकी पिराई नहीं की जाती तो इसके सुक्रोज, सुक्रोज मतलब इस गन्ने की जो मिठास होती है उस पर प्रभाव पड़ता है और इसकी मिठास जो है वो कम होने लगती है। इसीलिए हम देखते हैं कि चीनी मिल की जो स्थापना है वो गन्ने के जहाँ पर गन्ना उत्पादक क्षेत्र होता है उसके आसपास ही करने की कोशिश की जाती है। और हम अपने भारत में देखते हैं कि अधिकांशतः जो गन्ने को खेत से मिलों तक लाने का काम या जहाँ पर पिराई होती वहाँ तक लाने का जो काम है वो मैक्सिमम बैलगाड़ी के माध्यम से ही किया जाता है। और बैलगाड़ी के माध्यम से जब किया जाता है तो बहुत अधिक दूरी तक इसे नहीं ले जाया जा सकता। फिर भी लगभग हम देखें कि खेत से गन्ने का जो खेत होता है वहाँ से पिराई तक जो स्थान है वहाँ तक लाने में उसे 20 से 25 घंटे के अंदर ही ले जाना चाहिए, नहीं तो ये गन्ना जो है वो सूखने लगता है।
और भी यदि हम बात करें कि ट्रैक्टर या ट्रॉली या रेल परिवहन के माध्यम से भी यदि हम इसे इसका परिवहन करते हैं तो लगभग पचहत्तर सत्तर से पचहत्तर घंटे के अंदर ही इसे परिवहन करके उस स्थान पर ले जाया जाना चाहिए। नहीं तो इसकी गुणवत्ता में बहुत ज़्यादा ह्रास होने लगता है और साथ ही साथ चीनी उत्पादन के चीनी उत्पादन पर भी इसका बहुत अधिक गहरा जो है प्रभाव पड़ता है। अब हम ये देखते हैं कि इस गन्ने की खोई से गन्ने की खोई को ईंधन के रूप में भी प्रयोग में लाया जाता है और इसीलिए इसे और जो अदर ईंधन है या अन्य जो ईंधन है उसकी आवश्यकता नहीं पड़ती क्योंकि इस गन्ने की खोई को ही ईंधन के रूप में प्रयोग कर लिया जाता है। तो ये हो गई बात कि इस उद्योग की अवस्थिति के लिए प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं। अब हम देखते हैं कि हमारे भारत में प्रमुख रूप से दो स्थानों पर या दो क्षेत्रों में गन्ने के उत्पादन के कारण या हम ये कहें कि इस चीनी मिल की जो स्थापना है वो प्रमुख रूप से दो क्षेत्रों में हुई है। पहला तो आपका पूरा उत्तर का विशाल मैदान है और दूसरा जो है वो दक्षिण भारत। तो उत्तर के मैदान में भी यदि हम देखें तो प्रमुख जो उत्पादक हैं वो आपके उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, हरियाणा और अन्य जो है वो राजस्थान और गुजरात। और जब हम दक्षिण भारत की बात करते हैं तो दक्षिण भारत में महाराष्ट्र है, तमिलनाडु और अन्य उत्पादक जो है वो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। प्रमुख रूप से ये चीनी मिलें जो है वो यहाँ पर स्थापित की गई हैं। ऐसे तो हम बात करें कि उत्तर भारत जो है वो भारत का प्रमुख या परंपरागत उत्पादक क्षेत्र रहा है गन्ने का, लेकिन यहाँ पर जो गन्ने की प्रति हेक्टेयर उत्पादकता की हम बात करें तो और क्वालिटी, ये दोनों में ही बहुत अंतर देखने को मिलता है। पूरा उत्तरी क्षेत्र है, यहाँ पर प्रति हेक्टेयर उत्पादन जो है वो बहुत कम होता है, लगभग 4000 प्रति किलोग्राम। और यदि हम दक्षिण भारत में चले जाएं तो चूँकि दक्षिण भारत की जलवायु जो है वो गन्ने के उत्पादन के लिए बहुत अनुकूल है, आर्द्र जलवायु है, नम जलवायु है, और इस वजह से यहाँ हम देखते हैं कि प्रति हेक्टेयर उत्पादकता जो है वो बढ़ जाती है और साथ ही गन्ने की क्वालिटी भी में अंतर पड़ता है, जहाँ प्रति हेक्टेयर उत्पादन इसका लगभग 8000 किलोग्राम हो जाता है और गन्नों में मिठास भी अधिक होती है और रस की मात्रा भी इनमें अधिक पाई जाती है हमारे दक्षिण भारत के क्षेत्र में। लेकिन सर्वाधिक जो क्षेत्र का विस्तार है गन्ना उत्पादन का वो उत्तर भारत में है।
तो आइए हम बात करते हैं प्रमुख गन्ना उत्पादक क्षेत्रों में, जिसमें विशेषकर पहले हम उत्तर भारत में चलते हैं और उत्तर भारत में भी उत्तर प्रदेश की बात करते हैं। तो बच्चों, उत्तर प्रदेश जो है वो चीनी का एक परंपरागत उत्पादक रहा है और अब इसके सापेक्षिक महत्व में बहुत कमी आई है, क्योंकि उत्पादन की दृष्टि से इसका स्थान जो है वो महाराष्ट्र के बाद दूसरा स्थान हो गया है। देश का जो कुल उत्पादन है, इसका अनुपात जो 1964-65 में था 39.9 परसेंट, अब जो है वो घटकर 2014-15 में ये लगभग 20 प्रतिशत ही रह गया है। पूरे उत्तर प्रदेश में यदि हम देखें तो उत्तर प्रदेश का जो गंगा यमुना दोआब है और उत्तर प्रदेश का तराई क्षेत्र, ये दो महत्वपूर्ण उत्पादक हैं उत्तर प्रदेश के। और इसमें भी हम यदि देखें गंगा यमुना दोआब की बात करें तो सर्वाधिक उत्पादन यहाँ पर होता है और इसका भी गंगा यमुना दोआब का भी सर्वाधिक जो उत्पादन है वो आपके सहारनपुर, मेरठ, मुजफ्फरनगर और इन सभी के अतिरिक्त यदि हम तराई क्षेत्र की बात करें तो तराई में गोरखपुर, बस्ती, सीतापुर और फैज़ाबाद, ये जो है ये प्रमुख जिले हैं गंगा यमुना दोआब और तराई क्षेत्र के प्रमुख गन्ना उत्पादक जिले। अब उत्तर प्रदेश के बाद हम देखते हैं पंजाब। पंजाब का भी अब वर्तमान में देखें तो सापेक्षिक महत्व इसका काफ़ी घट गया है और यहाँ के प्रमुख गन्ना उत्पादक जिले जो हैं वो गुरदासपुर, जालंधर, पटियाला, अमृतसर और इसके बाद पंजाब के बाद हरियाणा। तो हरियाणा में करनाल है, अंबाला, रोहतक और हिसार, ये प्रमुख गन्ना उत्पादक जिले हैं। उत्तर प्रदेश की भांति बिहार में भी हम देखते हैं कि इसका भी सापेक्षिक महत्व बहुत कम हो गया है। यहाँ उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में जो चीनी का उत्पादन था या भारत में कुल चीनी उत्पादन में योगदान 12 प्रतिशत था, वो अब घटकर 2014-15 में हम बात करें तो ये लगभग 1.5 प्रतिशत ही रह गया है। बिहार में प्रमुख रूप से गया, चंपारण, मुजफ्फरपुर और दरभंगा, इन जिलों में प्रमुख रूप से चीनी मिलें जो हैं वो स्थापित की गई हैं। अब हम बात करते हैं दक्षिण भारत।
दक्षिण भारत में हम देखते हैं कि महाराष्ट्र महाराष्ट्र जो है वो पूरे भारत में दे या हम अपने देश में बात करें तो चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है और देश के कुल चीनी उत्पादन का लगभग एक तिहाई से भी अधिक चीनी उत्पादन जो है वो अकेले महाराष्ट्र करता है। इस राज्य में हम देखें तो उत्तर में मनमाड़ से लेकर दक्षिण में कोल्हापुर तक पूरी एक सकरी पट्टी के रूप में 119 मिलें जो हैं यहाँ स्थापित की गई हैं। और देश के कुल चीनी उत्पादन में इस राज्य की भागीदारी की बात करें तो जो 1964-65 में लगभग 19.7 प्रतिशत योगदान था महाराष्ट्र का, वो बढ़कर 2014-15 में 35 प्रतिशत हो गया है। यहाँ हम देखते हैं कि गन्ने में चीनी की मात्रा भी अपेक्षाकृत या हम सापेक्षिक रूप में बात करें उत्तर भारत की अपेक्षा तो ये अधिक होता है, लगभग ग्यारह दशमलव छः प्रतिशत चीनी की मात्रा यहाँ के गन्ने में अधिक होती है और यहाँ पर गन्ने की पिराई की जो अवधि है वो भी अधिक होती है, लगभग एक सौ बैसठ दिन की। महाराष्ट्र में प्रमुख चीनी उत्पादक क्षेत्रों में हम बात करें तो कोल्हापुर है, सांगली है, अहमदनगर है, शोलापुर, पुणे और मनमाड़। यहाँ पर प्रमुख रूप से चीनी मिलें स्थापित की गई हैं और चीनी का उत्पादन होता है। इसके बाद हम दक्षिण भारत में दूसरे प्रमुख राज्य तमिलनाडु पर बात कर लेते हैं। तमिलनाडु ने भी चीनी के उत्पादन में एक उल्लेखनीय प्रगति की है और यहाँ पर हम देखते हैं गन्ने का प्रति हेक्टेयर जो उत्पादन है वो बहुत अधिक होता है और साथ ही साथ यहाँ भी गन्ने में रस की जो मात्रा होती है वो बहुत अधिक होती है और गन्ने में रस की मात्रा अधिक होने से यहाँ चीनी उत्पादन में भी सुविधा होती है। इसके कारण ये देश का तीसरा बड़ा चीनी उत्पादक क्षेत्र हो गया है या राज्य हो गया है। यहाँ प्रमुख रूप से 32 चीनी मिलें जो हैं वो स्थापित हैं और अधिकांश मिलें जो हैं वो कोयम्बटूर, उत्तर व दक्षिण अर्काट, तिरुचिरापल्ली में ही स्थापित की गई हैं और देश का लगभग 10 प्रतिशत चीनी का उत्पादन तमिलनाडु के द्वारा किया जाता है। तीसरे प्रमुख क्षेत्र की हम बात करें तो कर्नाटक है। यहाँ लगभग यहाँ कुल 30 मिलें हैं और यहाँ हम देखें देश में इसका योगदान जो है वो लगभग आठ दशमलव एक प्रतिशत है और मुख्य रूप से बेलगाम, बीजापुर और चित्रदुर्ग यहाँ पर चीनी का उत्पादन किया जाता है।
अगला दक्षिण भारत में हम देखें आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की भी स्थिति देखें तो अब गन्ने के उत्पादन में आ, कम हो गई है, क्योंकि जहां उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में नौ दशमलव पाँच प्रतिशत का योगदान था, वो घटकर दो हज़ार चौदह पंद्रह में लगभग पाँच प्रतिशत ही रह गया है। यहाँ तटीय क्षेत्रों में ही आ, जो मिलों का स्थानांतरण है वो देखने को मिलता है और गन्ने उत्पादन के लिए यहाँ भी उपयुक्त दशाएं मिलती हैं और प्रमुख रूप से पूर्वी और पश्चिमी गोदावरी, चित्तूर और विशाखापट्टनम में उत्पादन जो है वो किया जाता है। बच्चों, हमने देखा कि हमारे भारत में प्रमुख रूप से उत्तर भारत और दक्षिण भारत दोनों ही क्षेत्रों में चीनी का उत्पादन किया जाता है। उत्तर भारत में हमने देखा मैदानी क्षेत्र में, उसमें भी प्रमुख रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात के विषय में हमने बात की। और हमारे दक्षिण भारत में हमने देखा कि प्रमुख रूप से महाराष्ट्र, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के साथ-साथ कर्नाटक जो है वो प्रमुख चीनी उत्पादक क्षेत्र थे। मैंने जैसा बताया कि उत्तर भारत की अपेक्षा दक्षिण भारत में चीनी उत्पादन के लिए, या हम कहें कि उसके लिए जो रॉ मटेरियल है, गन्ने उत्पादन की जो आवश्यक दशाएं यहाँ पर अधिक उपयुक्त मिलती हैं। और इसी कारण से उत्तर भारत से, चूँकि उत्तर भारत तो एक परंपरागत क्षेत्र रहा है भारत में चीनी उत्पादन का, लेकिन अब इसका सापेक्षिक महत्व घट गया है क्योंकि अधिक अनुकूल दशाएं जो हैं वो हमें अपने दक्षिण भारत में देखने को मिलती हैं। और इसी वजह से हम देखते हैं कि चीनी उद्योगों का जो स्थानांतरण है वो उत्तर भारत की अपेक्षा अब दक्षिण भारत में होने लगा है। तो इस स्थानांतरण के प्रमुख कारण कौन से हैं, ये हम देख लेते हैं। तो हमने देखा कि पूरा हमारा दक्षिण भारत एक तटीय क्षेत्र, जिसमें हमने देखा कि जहाँ गन्ने का उत्पादन अधिक होता है, जिसमें महाराष्ट्र, तमिलनाडु पर हमने बात की और साथ ही साथ आंध्र प्रदेश और कर्नाटक, ये पूरे जो राज्य हैं वो तटीय जलवायु वाले क्षेत्र हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर आर्द्र और नम जलवायु देखने को मिलती है, जो गन्ने के उत्पादन के लिए एक आदर्श दशा होती है, क्योंकि इस आर्द्र और नम जलवायु के कारण यहाँ गन्ने की मोटाई भी अधिक होती है और गन्ने की मोटाई के साथ-साथ उसमें रस की मात्रा भी अधिक होती है, जिससे अधिक मात्रा में चीनी का उत्पादन होता है, जो हमें उत्तर भारत में ये देखने को नहीं मिलता, क्योंकि उत्तर भारत में अपेक्षाकृत जो गर्म तापमान और शुष्क जलवायु होने के कारण हम देखते हैं कि वहाँ पर जो गन्ने की मोटाई है वो भी कम होती है और साथ ही उसमें जो क्वालिटी, उसकी मोटाई के साथ-साथ मिठास और रस की जो मात्रा है वो भी कम होती है। इस वजह से भी उत्तर भारत से दक्षिण भारत की ओर गन्ने का उत्पादन या हम कहें कि चीनी मिलों का जो स्थानांतरण है वो देखने को मिलता है। इसके अतिरिक्त यदि हम देखें तो दक्षिण भारत में हालाँकि उत्तर भारत में गन्ने के उत्पादन का क्षेत्रफल तो अधिक है, अधिक क्षेत्र में गन्ने का उत्पादन होता है दक्षिण भारत की अपेक्षा, लेकिन दक्षिण भारत में जो प्रति हेक्टेयर उत्पादन है गन्ने का वो अधिक होता है। उत्तर भारत में प्रति हेक्टेयर उत्पादन उत्पादकता कम मिलती है, लेकिन दक्षिण भारत में प्रति प्रति हेक्टेयर उत्पादकता जो है वो अधिक है। अब इसके अतिरिक्त भी एक और महत्वपूर्ण कारक है जो हमने बात की थी कि गन्ने की पिराई के लिए जब उससे गन्ने को खेत से काटा जाता है और पिराई के बीच, गन्ने की पिराई के बीच बहुत अधिक समय नहीं होना चाहिए, क्योंकि गन्ना जो है वो सूखने लगता है और उस फिर अधिक रस की मात्रा नहीं निकलती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि उत्तर भारत में अधिक तापमान होता है, शुष्क जलवायु होती है, जिसके कारण गन्ने जल्दी सूख जाते हैं। लेकिन दक्षिण भारत में हम देखते हैं कि नम और आर्द्र जलवायु होने के कारण यहाँ पर पिराई की जो अवधि है वो भी बहुत अधिक होती है। तो इस कारण से भी चीनी मिलों का जो स्थानांतरण है वो दक्षिण भारत की तरफ हो रहा है। और साथ ही साथ यहाँ दक्षिण भारत में जितनी भी चीनी मिलें स्थापित की गई हैं वहाँ पर वो सारी मशीनें या जो उपकरण उपयोग किए जाते हैं वो आधुनिक मशीनें और उपकरण जो है वो उपयोग किए जाते हैं। साथ ही साथ दक्षिण भारत में अधिकांश चीनी मिलों का जो संचालन है वो सहकारी क्षेत्रों के द्वारा किया जाता है, तो वो अधिक अच्छी तरह से इसका संचालन किया जाता है। इसी कारण से जो चीनी मिलों का स्थानांतरण है वो उत्तर भारत की अपेक्षा अब दक्षिण भारत की तरफ हो रहा है। तो ये बात हो गई चीनी उद्योग की।
आइए अब हम बात करते हैं चीनी उद्योग की प्रमुख समस्याएँ कौन-कौन सी हैं, जिसे भारत में चीनी उद्योग को कौन-कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। तो इसमें पहला हम देखते हैं कि चीनी उद्योग जो है वो एक मौसमी उद्योग है। मतलब चीनी की मिलें जो हैं वो नवंबर से अप्रैल तक केवल चार से पाँच महीने ही काम करती हैं और वर्ष के जो शेष सात आठ महीने हैं उसमें ये बंद पड़ती है। इसके कारण चीनी की जो उत्पादन लागत है वह भी बढ़ जाती है और साथ ही साथ इस उद्योग में जो श्रमिक काम करते हैं उनके सामने रोजगार की समस्या भी उत्पन्न हो जाती है। दूसरा है गन्ने का प्रति हेक्टेयर उत्पादन कम।
हमने बात की थी कि भारत में जो गन्ने का प्रति हेक्टेयर उत्पादन है, वो बहुत कम होता है। उत्पादन तो उत्तर भारत में भी है और दक्षिण भारत में। और उत्तर भारत में हमने विशेष रूप से देखा था कि यहाँ पर गन्ने का प्रति हेक्टेयर उत्पादन कम होता है। और इस प्रति हेक्टेयर उत्पादन कम होने के कारण चीनी के उत्पादन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और चीनी के उत्पादन मूल्य का लगभग 60 प्रतिशत भाग जो है वो गन्ने पर व्यय होता है। तीसरा, चीनी मिलों का उचित स्थानीयकरण ना होना। चीनी के उत्पादन के लिए दक्षिण भारत में अधिक अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियाँ मिलती हैं, हमने बात ही की थी, लेकिन जो अधिकांश मिलें हैं, चीनी की अधिकांश मिलें उत्तर भारत में हैं। तो उचित स्थानीयकरण ना होने का भी इसे प्रमुख रूप से इस उद्योग को सामना करना पड़ रहा है। नंबर फोर हम देखते हैं गंधक की समस्या। चीनी बनाने में जो गंधक का प्रयोग किया जाता है, ये भारत में कम मिलता है और इसे अमेरिका से आयात करना पड़ता है। तो ये भी इसके सामने प्रमुख समस्या है कि आयात में जो व्यय होता है, जो लागत आती है, वो इस उद्योग की प्रमुख समस्या है। नेक्स्ट हम देखते हैं परिवहन पर अधिक व्यय। हमें मालूम है चीनी उद्योग का जो कच्चा माल है गन्ना, ये एक भारी और सस्ता कच्चा माल है, जिसके परिवहन पर बहुत अधिक व्यय हो जाता है। भारत की जो कई मिलें हैं, वो गन्ना उत्पादन क्षेत्रों से 20 से 25 किलोमीटर दूर हैं, जिससे परिवहन के परिवहन का व्यय बहुत अधिक हो जाता है, जो आर्थिक दृष्टि से सही नहीं है। फिर नेक्स्ट है गन्ने का ऊँचा मूल्य। प्रायः सरकार जो है वो किसानों के हित को ध्यान में रखते हुए गन्ने का मूल्य निर्धारित करती है और ये काफी ऊँचा होता है। इससे किसानों को तो लाभ होता है, लेकिन जो चीनी उत्पादक हैं उस पर इसका बहुत प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। फिर है मिलों का आकार। भारत में जितनी भी चीनी चीनी मिलें कार्य कर रही हैं, उसमें से बहुत सी मिलें छोटे आकार की हैं, जिनकी उत्पादन क्षमता कम है, इससे बचत कम होती है और उत्पादन का मूल्य जो है वो बढ़ जाता है। फिर अगला है नियंत्रण का अभाव। भारत के अधिकांश भागों में गन्ने का उत्पादन किसान करते हैं, लेकिन उसका प्रयोग मिलों में होता है। इस प्रकार उत्पादक क्षेत्रों पर मिलों का कोई नियंत्रण नहीं होता और प्रायः गन्ने की सप्लाई में बाधा आ जाती है। जिन मिलों की अपनी गन्ना उत्पादक भूमि है, उन्हें इस समस्या का सामना नहीं करना पड़ता।
फिर है अगला, पुरानी मशीनें। भारत की जो अधिकांश चीनी मिलें हैं, उनमें पुरानी मशीनें जो है वो लगी हुई हैं, जो घिस चुकी हैं और इसलिए उनकी कार्य क्षमता बहुत कम है। तो आवश्यकता है कि इन मिलों में नए ढंग से आधुनिक मशीनें लगाई जाएँ। फिर अगला है गौण उपजों का उपयुक्त उपयोग ना होना। जैसे जब जो चीनी मिलें हैं, जहाँ पर चीनी का उत्पादन किया जाता है, वहाँ पर गन्ने का शीरा, रसमैल और खोई, ये चीनी उद्योग की प्रमुख गौण उपज है। इनका उचित रूप से प्रयोग नहीं किया जाता। शीरे का प्रयोग शराब, अल्कोहल, रसायन, प्लास्टिक और कृत्रिम रबड़ बनाने के लिए किया जा सकता है। और खोई जो होती है उसे खोई कागज, गत्ता और नकली रेशम बनाने के काम आती है और रसमैल से मोम बनाया जाता है। तो जो ये गौण उपज है, इनका उचित रूप से प्रयोग नहीं हो पाता। और अगला जो है वो ऊंचा कर। राज्य सरकार जो है वो गन्ने पर और केंद्र सरकार द्वारा चीनी पर कर लगाया जाता है। इससे चीनी का क्रय मूल्य जो है वो बढ़ जाता है और बाजार में इसकी मांग भी अपेक्षाकृत कम हो जाती है। तो ये कुछ समस्याएं हैं चीनी उद्योग की। तो इसकी उन्नति के कुछ सुझाव हम देखते हैं कि चीनी चीनी उद्योग के विकास के लिए कौन-कौन से उपाय किए जा सकते हैं। तो योजना आयोग ने चीनी के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए कुछ सुझाव दिए हैं, जिसमें पहला है वर्तमान चीनी उत्पादन का ढंग सुधारने के लिए उचित निरीक्षण या ऑब्जर्वेशन करने की आवश्यकता है। दूसरा, नई मिलों को लगाने की अपेक्षा जो पुरानी चीनी मिलें पहले से ही काम कर रही हैं उन पर सुधार कार्य किया जाना चाहिए। उनमें अधिकतम शक्ति के साधनों का उपयोग किया जाना चाहिए। और तीसरा है, राज्य सरकारों द्वारा जो गन्ने के द्वारा एकत्रित किया जाता है कर, उसको और किसी वस्तु या उद्योग पर खर्च ना करके गन्ने के ही अनुसंधान कार्य पर खर्च किया जाना ज्यादा उचित होगा।